iran israel टेंशन के बीच न्यूज़ आई कि यूएस ने 95 बिलियन डॉलर्स का एड बिल पास कर दिया, जिसमें 61 बिलियन डॉलर यूक्रेन के लिए और बाकी इसराइल और ताइवान के लिए। और ये सब मेनली आर्म्स और वेपन्स परचेज करने लिए, और वो भी खुद यूएसए से। और इधर खबर आई कि रशिया ईरान को सुखोई 35 दे रहा है। मुझे कभी कभी ये समझ में नहीं आता है कि वॉर होती है इसलिए वेपन्स बनते हैं, या वेपन्स बनते हैं इसलिए वॉर होती है, या वॉर होती और करवाई ही इसलिए जाती है ताकि वेपन्स बन सकें और बिक सकें। स्वीडन के एक इंडिपेंडेंट थिंक टैंक है SIPRI, Stockholm International Peace Research Institute, जिसका काम है दुनिया भर में हथियारों के मूवमेंट को ट्रेस करना। इसी सिपरी की एक रिपोर्ट के अनुसार अमेरिका दुनिया का सबसे बड़ा आर्म एक्सपोर्टिंग कंट्री है। दुनिया भर में बयालीस परसेंट आर्म्स अमेरिका ही सप्लाई करता है, जिसके बाद नंबर आता है फ्रांस और रशिया का, जो ग्यारह ग्यारह परसेंट पे है। सोचिए, बिलियंस ऑफ डॉलर्स का बिजनेस बंद हो जाएगा अगर वॉर लाइक सिचुएशंस ना खड़ी की जाए। ऐसा ही नहीं, हमेशा अमेरिका, रशिया और फ्रांस जैसे देश दुनिया भर में किसी भी विवाद में अपनी नाक घुसेड़े रहते हैं। और इधर इसी सिपरी की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया में सबसे बड़ा हथियार खरीदने वाला कोई और नहीं बल्कि अपना भारत है, जिसके बाद नंबर आता है सऊदी अरेबिया का। पर यहाँ भारत और सऊदी अरेबिया की कोई गलती नहीं है, क्योंकि पूरा सिस्टम ही ऐसा बना हुआ है। अगर भारत खुद को मजबूत ना दिखाए तो चाइना और पाकिस्तान चढ़ बैठेंगे, और उधर इसी तरह का खतरा सऊदी अरेबिया को ईरान से है। पर सबसे बड़ा सवाल यह है कि ये सिस्टम बना कैसे, इसकी शुरुआत कैसे हुई और इसका अंत कहाँ है। अब शुरुआत कैसे हुई इसके लिए तो हमें पॉलिटिकल साइंस की बैलेंस ऑफ पावर की थ्योरीज पढ़नी पड़ेंगी, पर खत्म शायद एलियंस के अटैक से हो जाए, जब पूरी दुनिया एक साथ होकर लड़ने लगे, जैसा हॉलीवुड की मूवी इंडिपेंडेंस और बैटलशिप में दिखाया गया है। वरना शायद इसका कोई अंत ही नहीं है। भाई साहब, ये धंधा ही डर का है। वरना सोचिए, आज हमारे अगल बगल के देश जो पैसा बाहर से अनाज खरीदने को मांग के लाते हैं, उसका इस्तेमाल हथियार खरीदने के लिए करते हैं। मतलब खाने को एक रोटी कम मिले पर असलाह कम नहीं पड़ना चाहिए। देखिए, मेरे ख्याल से ऐसा तो कभी नहीं होगा कि हथियारों की जरूरत ही खत्म हो जाए, पर यह जरूर हो सकता है कि हम आत्मनिर्भर बन जाएं, ताकि सौ रुपए की चीज को हम दो रुपए में अपने यहाँ ही बना सकें। और मुझे लगता है कि इंडिया इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। आप क्या सोचते हैं, कमेंट्स में जरूर बताइए।